नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel home science में, जिसमें आज आप सब पढ़ने वाले हैं BA first first semester home science. जी हाँ, फर्स्ट सेमेस्टर की क्लास चलने वाली है, जिसमें आज आप सब बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्नों को कवर करने वाले हैं, जो अति लघुत्तरीय प्रश्न होंगे आपके पेपर में, ठीक। क्योंकि आप सबको पता है आपके पेपर को तीन खंडों में बांटा गया है, खंड आ, ब, सा, ठीक। तो खंड आ से आज का प्रश्न है और सारे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखें और जो अभी नए जुड़े हैं वो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक अवश्य करें, ठीक। लाइक करते हुए, शेयर करते हुए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे का क्या है आपका प्रश्न, ठीक। वैसे तो मैंने कोशिका के ऊपर वीडियो बहुत विस्तार से बनाई हुई है, जहां से आप बहुत आसानी से कोशिका से संबंधित सारे प्रश्न कवर कर सकते हैं। फिलहाल रिवीजन के तौर पर देखते रहें, ठीक। ये भी कोशिका होती क्या है और कोशिका का अर्थ और परिभाषा देख लेते हैं, ठीक, तेजी के साथ। प्रत्येक जीवधारी का शरीर अनेक छोटी छोटी संरचनाओं से मिलकर बना होता है, जिन्हें हम सेल या कोशिका कहते हैं, ठीक। कोशिका प्रत्येक जीवधारी की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है और संरचना के आधार पर कोशिका एक अर्धपरागम्य कोशिका कला कहलाती है। कला से घिरी एक केंद्रक युक्त कोशिका द्रव्य का एक पिंड है, ठीक, जिसे हम इंग्लिश में सेमी क्या कहते हैं, सेमी परमेबल सेल मेम्ब्रेन, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका लुबी तथा सिक्वेटिस के अनुसार इन्होंने कहा कि अर्धपरागम्य झिल्ली से घिरी हुई एक घिरी हुई जैविक क्रियाओं की ओर की एक ऐसी इकाई जो जीवित तंत्रों के मुक्त माध्यम से स्वयं प्रजनन कर सकती है, वही हमारा क्या कहलाता है, कोशिका कहलाता है, ठीक। आगे देखते हैं भोजन क्या है। भोजन पे जरूर से जरूर पेपर में प्रश्न आता है, जरूर एक प्रश्न बनेगा पेपर में, याद रखना, ठीक। और इससे पहले जो पेपर हुआ था ना जनवरी में दो हज़ार इक्कीस बाईस में जो पेपर हुआ था प्रथम सेमेस्टर का, उसमें भोजन से कई प्रश्न आए हैं। तो भोजन क्या है बताइए। भोजन वह ठोस अथवा तरल पदार्थ है जिसको कोई व्यक्ति ग्रहण करता है और जो शरीर में जाकर पाचन, शोषण तथा चयापचय के पश्चात शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है, ठीक। जब चयापचय होने के पश्चात शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है, कौन प्रदान करता है? आपका भोजन प्रदान करता है।
वे समस्त पदार्थ जो शरीर में ग्रहण करने के बाद शरीर को ऊर्जा पैदा करते हैं तथा टूट फूट तंतुओं की मरम्मत करते हैं और नए तंतुओं का निर्माण करते हैं, वही शारीरिक क्रियाओं पर नियंत्रण बनाए रखते हैं तथा शरीर के लिए आवश्यक कंपाउंड बनाने में सहयोग करते हैं, यही भोजन कहलाते हैं। ठीक, पोषण क्या है? What is nutrition? Turner के अनुसार टर्नर ने कहा कि पोषण शरीर में होने वाली विभिन्न क्रियाओं का संगठन जिसके द्वारा जीवित प्राणी ऐसे पदार्थों को ग्रहण कर तथा उपयोग करता है जो शरीर के विभिन्न कार्यों के नियंत्रित कार्यों को नियंत्रित करता है और वृद्धि करता है तथा शारीरिक टूट फूट की मरम्मत भी करता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पोषक तत्व। ठीक, पोषक तत्व क्या है? तो भोजन के अंदर विद्यमान हुए समस्त पौष्टिक तत्व जो शरीर निर्माण, ऊर्जा उत्पादन तथा शरीर की रोगों से रक्षा करने का कार्य करते हैं, वही पोषक तत्व कहलाते हैं। जैसे कि पोषक तत्व आपके हैं ना, विटामिन्स, मिनरल्स, खनिज लवण, वसा, कार्बोहाइड्रेट, ये सब हैं। ठीक, संतुलित आहार क्या है? वह आहार जो शरीर को ऊर्जा की आवश्यकता, शरीर के निर्माणक तत्वों की आवश्यकता तथा नियामक एवं सुरक्षात्मक तत्वों की आवश्यकता को पूर्ण करता है, वही संतुलित आहार कहलाता है। ठीक, कार्बोहाइड्रेट क्या है? कार्बोहाइड्रेट प्राकृतिक प्रदत्त पोषक तत्व है जो कार्बोहाइड्रेट पेड़ पौधों की हरी पत्तियों, डालियों के द्वारा निर्मित होता है और भारतीय आहार में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा सबसे अधिक होती है। यहाँ के लोग लगभग सत्तर से अस्सी प्रतिशत ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन भोज्य पदार्थों से ही ग्रहण करते हैं। ठीक, कहाँ के लोग? उसके बाद एक नेक्स्ट है और आखिरी है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जैसा कि मैंने पहले बताया, भोजन से ज़रूर से ज़रूर एक प्रश्न आएगा। कार्य के आधार पर भोजन का वर्गीकरण, कार्य अनुसार भोजन का वर्गीकरण करना है। फर्स्ट आता है निर्माणकारी भोजन, जिसमें हम प्रोटीन, वसा, मछली, अंडा, पनीर, दूध, दही, दालें, बीज, मेवे तथा अनाज का सेवन करते हैं। ठीक, और वहीं प्रोटीन और खनिज लवण जो होते हैं हमारे निर्माणकारी भोजन होते हैं। खनिज लवण में कैल्शियम होता है, दूध जो होता है, पनीर है, हरी सब्जियां हैं। ठीक, शक्तिवर्धक ऊर्जा, इसमें शर्करा है, चीनी गुड़ है, स्टार्च है, आलू और अनाज है, शकरकंद केला है, वसा है, घी, मक्खन, तेल, क्रीम, पनीर, सूखे मेवे, इनसे हमें शक्ति प्रदान होती है। ठीक, नियामक या सुरक्षात्मक भोजन जिसमें विटामिन, मांस, मछली का तेल, हरी पवेलियाँ, पीली सब्जियाँ, रसीले फल, बीज, अनाज, दूध, अंडा, क्रीम, खनिज लवण, हरी सब्जियाँ, मेवे, फल, दूध, इन सभी में क्या होते हैं, ये वर्गीकृत होते हैं। ठीक, तो आई होप आपने बहुत अच्छे से समझा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय माता रानी। पढ़ते रहो, मस्त रहो, हंसते रहो।